Hi everyone, welcome to NEET Pe Jeet series. मैं हूं आदेश फ्रॉम LearnoHub, एक ऐसा फ्री लर्निंग प्लेटफॉर्म जहां पर आप पढ़ सकते हैं math, physics, chemistry, biology absolutely for free, only at LearnoHub.com। So बच्चों, आज की इस वीडियो में हम कवर करने जा रहे हैं हमारी neet biology के थर्ड चैप्टर plant kingdom से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को। इन क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करके आप अपनी प्रिपरेशन और परफॉर्मेंस को कर सकते हैं analyse. So without wasting much time, let's get started. तो बच्चों, अब हमारे सामने आ गया है हमारी स्क्रीन पे हमारे आज के सेशन का पहला question, which is the artificial system of classification gave equal weightage to. So artificial system of classification जो कि लीनियस ने प्रपोज किया था, उस सिस्टम में इक्वल वेटेज किन कैरेक्टर्स को दी गई है। सो, आपने अगर मेरा कॉन्सेप्ट एड ऑन वाला वीडियो देखा है तो आपको पता है कि ऑब्वियसली इस वेटेज की वजह से ही, इस इक्वल वेटेज की वजह से ही ये सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन हुआ था डिस्कार्ड। तो जल्दी से फटाफट देख लेते हैं ऑप्शंस को। Option A is vegetative and anatomical characters, option B morphological and anatomical characters, option C vegetative and sexual characters, या option D anatomical and sexual characters. तो the correct option is going to be option C vegetative and sexual characters. आपको याद है ना वहां पर कैसे उन्होंने वेजिटेटिव कैरेक्टर्स को इंपॉर्टेंस दी थी जो कि इजीली इफेक्ट हो जाते हैं by the changing environment, and साथ ही सेक्सुअल कैरेक्टर्स को भी। तो ये जो है ऐसे सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन को हमको करना पड़ा था डिस्कार्ड, क्योंकि वेजिटेटिव कैरेक्टर्स पे हम सोलली रिलाई नहीं कर सकते हैं in classifying the plants. Okay, तो चलिए बच्चों डिस्कस करते हैं अपनी Problem नंबर 2 को, जिसमें हमसे बोला जा रहा है natural classification was based on. तो नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन जो कि प्रपोज किया था बेंथम एंड हुकर ने, वो किन क्राइटेरिया पे बेस्ड था। तो हमारे पास option are option A anatomy and ultrastructure, option B embryology, option C natural affinities between organisms, या option D all of the above. तो अगर आपको याद है नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन, उसमें हमने सिर्फ और सिर्फ मॉर्फोलॉजी को कंसिडर नहीं किया था, लाइक like जैसे कि आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन में लीनियस ने क्या किया था, सिर्फ मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स को ही कंसिडर किया था, है ना, ग्रॉस मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स जैसा कि आपकी एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, बट वो यहाँ पर कंसिडर नहीं किया जाता है। साथ ही साथ morphology is one of the characters, but हम साथ में एनाटमी और अल्ट्रास्ट्रक्चर को भी कंसिडर करते हैं, एम्ब्रायोलॉजी को भी कंसिडर करते हैं, और साथ ही साथ जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स के बीच में नेचुरल एफिनिटीज या रिजेम्बलेंस हैं उनको भी कंसिडर करते हैं। तो that means ये तीनों ऑप्शन जो ऊपर से हमको दे रखे हैं ए टू सी, ये सभी के सभी करेक्ट हैं, इसीलिए our final answer is going to be option D. तो बच्चों देखते हैं Problem नंबर 3।
The taxonomy based on numbers, structure and behavior of chromosomes is. तो ऐसी कौन सी टैक्सोनॉमी है जो कि क्रोमोसोम के स्ट्रक्चर, नंबर और बिहेवियर पर डिपेंड करती है? So our options are option A chemotaxonomy, option B numerical taxonomy, option C cytotaxonomy या option D all of the above. I know आप सभी को आंसर पता है, that is option C cytotaxonomy. याद है ना, साइटोटैक्सोनॉमी में हम साइटोलॉजिकल फीचर्स लेते थे ऑफ the plant, जिसमें कि हम खास करके क्रोमोसोम के स्ट्रक्चर, नंबर और बिहेवियर को कंसिडर करते थे to determine the position of plant, right. So the correct answer is option C. While अगर हम कीमोटैक्सोनॉमी की बात करें तो कीमोटैक्सोनॉमी में हम क्या करते थे, हम प्लांट के केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट को कंसिडर करते थे to determine its position. And साथ ही न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी जो कि कंप्यूटर बेस्ड टैक्सोनॉमी है, जहां पर हम प्लांट के कैरेक्टर्स को कुछ नंबर्स और कोड्स असाइन करते थे और उनकी कंपैरेटिव स्टडी के बाद उनकी पोजीशन को डिटरमिन करते थे। That means option A and B are unrelated to these, uh, structure behaviour of chromosome, इसीलिए हम इन ऑप्शन को कर देते एलिमिनेट। और एक भी ऑप्शन अगर एलिमिनेट होता है तो obviously all of the above वाला जो ऑप्शन है वो अपने आप एलिमिनेट हो जाता है। So the final answer is going to be option C cytotaxonomy. तो बच्चों देखते हैं अपनी Problem नंबर 4 को, जिसमें हमसे बोला जा रहा है which among the following represents the filamentous forms of green algae. तो हमको ग्रीन एल्गे के फिलामेंटस फॉर्म को इन चार एग्जाम्पल्स में से कौन सा रिप्रेजेंट करता हुआ दिख रहा है। तो आपको याद ही होगा वो ट्रिक जिससे मैंने आपको याद करना बताया था कि आप ग्रीन एल्गे के फिलामेंटस फॉर्म को कैसे याद रख सकते हैं। अगर याद है तो आप रिकॉल करिए और अपना आंसर जल्दी से ढूंढिए जब तक मैं ऑप्शन पढ़ लेता हूँ। तो option A is Spirogyra, option B is Chlamydomonas, option C Volvox या option D Chlorella. So the correct answer is option A Spirogyra. याद है ना आप सबको, मैंने बोला था फिलामेंटस में जो यूएस है, आखिरी के दो लेटर्स हैं, उनसे आप अपने एग्जाम्पल्स को याद रख सकते हैं। U was for Ulothrix and S is for Spirogyra, both represents the filamentous forms of green algae, right? So option A is going to be correct. बाकी के ऑप्शंस को भी हम कंसिडर कर लेते हैं, जैसे कि हमारे पास क्लमाइडोमोनास दे रखा है और आप जानते हैं क्लमाइडोमोनास जो है वो unicellular form of green algae है, right. Then we have Volvox जो कि कॉलोनियल फॉर्म को एग्जिबिट करता था, है ना, ये कॉलोनी बना के रहता था सीनोबियम नाम की, isn't it. And then we had Chlorella जो कि अगेन यूनिसेल्युलर फॉर्म को ही एग्जिबिट करता है। तो the final answer is option A. So बच्चों देखते हैं Problem नंबर 5, isogamous type of sexual reproduction through non motile gametes is seen in. So हमसे पूछा जा रहा है इन गिवन एग्जाम्पल में से कौन सा ऐसा एग्जाम्पल है जो कि you know isogamous mode of reproduction show करता है but with non motile gametes, right. So हमारे पास ऑप्शंस हैं, option A Ulothrix, option B Spirogyra, option C Eudorina या ऑप्शन डी जेलिडियम। सो अगर हम रैंडमली अपने ऑप्शंस को देखें तो आप याद करने की कोशिश कीजिए, आपको याद भी आता जाएगा। जैसे Gelidium, Gelidium is a red algae, right, और रेड एल्गी हमेशा oogamous mode of reproduction show करते हैं, यानी कि they do not show isogamy और एनाइसोगैमी। इसका मतलब आप जानते हैं Gelidium can be eliminated as such, right. फिर हमारे पास यूडोराइना आता है। यूडोराइना शो करता था एनाइसोगैमी, याद है आप सबको, मैंने आपको जब एल्गी के बारे में जो जनरल कैरेक्टर्स थे उनमें मोड ऑफ रिप्रोडक्शन कंसीडर किया था, तो यूरियोराइना के बारे में मैंने आपको बोला था दे शो एनाइसोगैमी, तो इसका मतलब ये ऑप्शन भी यहीं एलिमिनेट हो गया क्योंकि हमसे बात की जा रही है आइसोगैमस टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन की। अब हमारे पास isogamous mode of reproduction show करने वाले दो ऑर्गेनिजम्स बचे, which is Ulothrix and Spirogyra. So मैंने आपको जब बताया था तो यूलोथ्रिक्स के केस में बोला था कि यूलोथ्रिक्स शो करते थे क्या? Yes, they showed isogamy but वो मोटाइल गैमीट्स के फॉर्मेशन करते थे, यानी कि ये ऑप्शन भी हो गया एलिमिनेट, क्योंकि हमसे बोला जा रहा है to find out the one जो कि नॉन मोटाइल गैमीट है। तो नॉन मोटाइल गैमीट की फ्यूजन से जो आइसोगैमस सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है that is shown by Spirogyra. So the correct answer is option B, Spirogyra. Problem number 6, the hydrocolloid secreted by members of Phaeophyceae is. तो हमसे पूछा जा रहा है फियोफाइसी यानी कि ब्राउन एल्गी के मेंबर्स में पाए जाने वाला जो हाइड्रोकोलॉइड है वो कौन सा है। तो हमारे पास ऑप्शंस हैं option A agar, option B algin, option C carrageen या ऑप्शन डी लैमिनारिन। सो आप बेसिकली यहाँ पर जानते हैं कि laminarin is the reserve food material जो कि है एक टाइप ऑफ स्टार्च, तो ये तो ऑप्शन यहीं पर एलिमिनेट हो गया, राइट। तो हमारे पास यहाँ पर तीन हाइड्रोकोलॉइड्स मिलते हैं। अब आपके पास बचा अगार, एल्जिन एंड कैराजीन। तो आप अगर याद कर पाएँ तो आप रिकॉल करने की कोशिश करिए फियोफाइसी यानी कि ब्राउन एल्गी, अ, जो हाइड्रोकोलॉइड प्रोड्यूस करते थे those were algin, right. So इसीलिए the correct answer is going to be option B algin. While जो अगार एंड कैराजीन नाम के हाइड्रोकोलॉइड्स हैं they were secreted by the members of the Rhodophyceae, right. So Rhodophyceae यानी कि रेड एल्गी प्रोड्यूस करते थे अगार और कैराजीन को, इसलिए our correct option is going to be option B algin. तो बच्चों देखते हैं अपनी Problem नंबर 7 को, जिसमें हमसे बोला जा रहा है reserve food material in red algae is. तो रेड एल्गी यानी कि रोडोफाइसी के मेंबर्स में जो रिजर्व फूड मटेरियल है वो किस फॉर्म में होता है? सब options are option A starch, option B laminarin, option C floridean starch या ऑप्शन डी मैनिटॉल। सो आपको इसका आंसर आता ही है, the correct answer is going to be option C floridean starch, right. और आप बाकी के ऑप्शंस को भी हम यहाँ कंसिडर कर लेते हैं, जैसे स्टार्च जो है that is the reserve food material in the members of Chlorophyceae, right. Green algae के केस में आपको ये रिजर्व फूड मटेरियल दिखता है। Then we have laminarin and mannitol जो कि रिजर्व फूड मटेरियल होता है in case of the members of Phaeophyceae यानी कि ब्राउन एल्गी के केस में। ओके, तो चलिए बच्चों देखते हैं अपनी Problem नंबर 8 को, जिसमें हमसे बोला जा रहा है marine algae which serves as a food source is. So ऐसी कौन सी मराइन एल्गी है जो कि हमें फूड प्रोवाइड करती है? इन ऑप्शन में हम देखते हैं option A is Sargassum, option B Laminaria, option C Porphyra या option D all of the above.
तो अगर आप रिकॉल कर सकते हैं तो आप याद करने की कोशिश कीजिए, मैंने आपको इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस ऑफ एल्गी पढ़ाया था, तब मैंने आपको बताया था कि जो सारगासम और लैमिनेरिया हैं ये उन 70 मराइन स्पीशीज ऑफ एल्गी में से हैं जो कि यूज़ की जाती हैं एज फूड, राइट। तो sargassum and laminaria both are going to be the edible ones. तो इसका मतलब ए एंड बी अगर करेक्ट है तो इसका मतलब ऑप्शन डी कंसिडर किया जा सकता है ना, ऑल ऑफ द अबव। तो the final answer is going to be option D, all of the above. Now talking about porphyra, porphyra को आप जानते हैं जापान में कहा जाता है नोरी, ओके। और ये जो नोरी है इसको यूज किया जाता है to prepare the you know Japanese delicacy जिसको हम बुलाते हैं sushi. So that means porphyra is also edible and it is a source of food. That means ये तीनों के तीनों ऑप्शंस जो हैं they are correct and option D is going to be the final option which is correct. Okay, तो चलिए बच्चों देखते हैं अपनी प्रॉब्लम नंबर 9 को। Agar is obtained from. So हमसे बोला जा रहा है अगार जो कि हाइड्रोकोलॉइड है वो किन एल्गी में से हमको मिलता है, राइट। सो अगर आप रिकॉल कर सकते हैं तो आपको पता है अगार जो है वो ऑब्टेन होता था from the red algae, right, Rhodophyceae से आपको मिलता था। So our options are option A Gelidium and Chlamydomonas, option B Gracilaria and Fucus, option C Fucus and Sargassum या option D Gelidium and Gracilaria. तो आप सभी को आंसर पता है ना, the answer is going to be option D Gelidium and Gracilaria, right, क्योंकि दोनों की दोनों यहाँ पर हैं रेड एल्गी। बट अगर हम और ऑप्शंस को देखें, जैसे फॉर एग्जांपल ऑप्शन ए में जेलिडियम तो दिया है द रेड एल्गी, बट साथ में ग्रीन एल्गी क्लेमाइडोमोनास दे दिया गया, बट इसी वजह से ये ऑप्शन हो गया eliminate, right. Then we have option B Gracilaria again which is a red algae, but साथ में दे दिया Fucus which is a brown algae, इसीलिए ब्राउन एल्गी से तो हमको मिलता था एल्जिन नाम का हाइड्रोकोलॉइड, तो इसका मतलब ये ऑप्शन भी हो गया यहीं पर eliminate. And lastly we have Fucus and Sargassum which are both brown algae, और इनसे भी हमको एल्जिन मिलता था, अगार नहीं। इसका मतलब ये तीन ऑप्शन जो स्टार्टिंग के they could have been eliminated and the final answer is going to be option D. तो चलिए बच्चों डिस्कस कर लेते हैं अपनी प्रॉब्लम नंबर 10 को, जिसमें हमसे बोला जा रहा है the characteristic colour of brown algae and red algae are due to dominance of pigments dash and dash respectively. यानी कि हमसे पूछ रहे हैं कि जो ब्राउन एल्गी है और जो रेड एल्गी है उनका जो कैरेक्टरिस्टिक कलर है वो किन पिगमेंट्स की वजह से आता है, उनको हमें इन ऑप्शंस में करना है आइडेंटिफाई। और मुझे तो आई थिंक ऑप्शंस पढ़ने की भी जरूरत नहीं है, आप सभी को इसका आंसर पता होगा, but let me do the job. हम फटाफट से ऑप्शन देख लेते हैं। जैसे option A is fucoxanthin and chlorophyll A. तो आप बेसिकली ऐसे भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं, ब्राउन एल्गी के केस में आपको पता है the chief pigment was fucoxanthin, right, and red algae के केस में कौन सी होती थी, दैट वाज आर फाइकोएरिथ्रिन, ठीक है। तो आपको पता है the answers are going to be fucoxanthin and R phycoerythrin. So option A में आपको फ्यूकोजैंथिन तो दिया है, साथ में क्लोरोफिल ए दिया है। No, chlorophyll A is not the one जो कि रेड एल्गी को उसका कैरेक्टरिस्टिक कलर देगा, राइट। तो ये ऑप्शन यहीं पर हो गया eliminate. Then we have option B xanthophyll and carotenoids. तो ज़ैंथोफिल, भाई देखिए फ्यूकोजैंथिन एक टाइप का ज़ैंथोफिल है, बट हमको ज़ैंथोफिल यहाँ पर स्पेसिफाई नहीं किया गया, राइट। सो ये ऑप्शन हम यहाँ पर आइडेंटिफाई नहीं करेंगे एज अ करेक्ट वन। साथ ही साथ इसके साथ कैरोटिनॉइड दिया है। Carotenoid is not that chief pigment जो कि रेड कलर देती है टू द रेड एल्गी। इसका मतलब ये ऑप्शन भी हो गया एलिमिनेट, ठीक है। Then we have option C जिसमें हमको फ्यूकोजैंथिन और आर फाइकोएरिथ्रिन दिया है। बट अगर आप ध्यान से देखें ऑप्शन डी को तो यहाँ पर भी आर फाइकोएरिथ्रिन एंड फ्यूकोजैंथिन दिया है, बट इनका ऑर्डर चेंज है, इजंट इट। आर फाइकोएरिथ्रिन यहाँ पहले लिखा है एंड फ्यूकोजैंथिन बाद में। बट क्वेश्चन को अगर हम ध्यान से देखेंगे तो पहले कंसिडर किया जा रहा है ब्राउन एल्गी को followed by the red algae. इसीलिए जब रिस्पेक्टिवली वर्ड लगता है तो हमको उस, अ, ऑर्गेनिज्म को पहले, अ, आइडेंटिफाई करना पड़ेगा जो कि पहले आता है, राइट। सो हमारे पास पहले ब्राउन एल्गी को जो चीफ कैरेक्टरिस्टिक पिगमेंट प्रोवाइड करती है उसका कलर, दैट इज फ्यूकोजैंथिन, यानी कि fucoxanthin should come first and then it should be followed by R phycoerythrin. That means option C is the one जो कि करेक्ट है and option D is incorrect. So the final answer is going to be option C. तो चलिए बच्चों डिस्कस करते हैं प्रॉब्लम नंबर 11 को। The reserve food material of red algae is similar in structure to. तो अगर आपको पता है द रिजर्व फूड मटेरियल जो रेड एल्गी में होता है that is floridean starch, right. So floridean starch के बारे में मैंने आपको कुछ बताया था अपने कॉन्सेप्ट एड ऑन वाली वीडियो में, जब तक आप उसको रिकॉल कीजिए मैं पढ़ूंगा ऑप्शंस को। तो option A is glycogen and glucose, option B fructose and glycogen, option C amylopectin and glycogen, या option D amylopectin and glucose. तो फ्लोरिडियन स्टार्च के बारे में मैंने आपको बताया था, ये एक ऐसा you know reserve food material है जिसका कि स्ट्रक्चर काफ़ी हद तक ब्रांच्ड है and it resembles glycogen and amylopectin. That means our correct option is going to be option C, amylopectin and glycogen. तो चलिए बच्चों देखते हैं अपनी प्रॉब्लम नंबर 12 को। Which among the following algae show only oogamous mode of sexual reproduction by fusion of non-motile gametes? So such a lot of information जो कि आपको यहाँ पर दे दी गई है। सी, आपको बोला गया है they only show oogamous mode of reproduction. तो that means आपको आपका आंसर यहीं पर ही मिल गया होगा कि we are talking about the red algae, right? Rhodophyceae में आप देखते हैं there is only oogamous mode of sexual reproduction और साथ ही यहाँ पर कोई भी मोटाइल स्ट्रक्चर नहीं होता है in their life cycle. That means इनके पास जो गैमीट्स और स्पोर्स होते हैं वो दोनों ही होते हैं नॉन मोटाइल। तो यहाँ पर नॉन मोटाइल गैमीट्स का भी रेफरेंस दिया है। तो बेसिकली आपको इन ऑप्शंस में से अपने रेड एल्गा को ही करना है आइडेंटिफाई। तो options are option A Porphyra, option B Chlamydomonas, option C Ulothrix and option D Spirogyra. That's so easy, right? So Chlamydomonas, Ulothrix and Spirogyra, all three are Green alga, right? ये ग्रीन एल्गा होने की वजह से these are going to be eliminated and Porphyra which is a red algae is going to be considered as a correct option, right? So option A is going to be correct. तो चलिए बच्चों देखते हैं अपनी प्रॉब्लम नंबर 13 को, जिसमें हमसे बोला जा रहा है which among the following statements about bryophytes is या आर करेक्ट। तो यानी कि हमें दी हुई इन चार स्टेटमेंट में से अपनी ब्रायोफाइट से रिलेटेड करेक्ट स्टेटमेंट्स को करना है आइडेंटिफाई, राइट? सो हमसे बोला जा रहा है फर्स्ट स्टेटमेंट में they are called the amphibians of plant kingdom. Yes, that's perfectly fine. तो ये स्टेटमेंट हो गई correct. Then we have the second statement जिससे हमसे बोला जा रहा है their plant body is a free living sporophyte. ना ना ना, ये स्टेटमेंट है incorrect because you remember bryophyte के केस में हमने कहा था इनकी जो मेन प्लांट बॉडी है that is a free living gametophyte and sporophyte is dependent on it. So ये स्टेटमेंट हो गई इनकरेक्ट। Then we have option, uh, ये स्टेटमेंट नंबर 3 जिसमें बोला जा रहा है the sex organs are jacketed, right? So bryophytes के जो सेक्स ऑर्गन्स हैं जिन्हें हम, अ, मेल सेक्स ऑर्गन को एंथ्रीरिया बुलाते थे और जो फीमेल सेक्स ऑर्गन जिसे हम आर्चिगोनिया बुलाते थे या आर्किगोनिया बुलाते थे, they were surrounded by a layer of you know sterile cells. उन स्टेराइल सेल्स यानी कि जो फर्टाइल नहीं है, जो कि रिप्रोडक्शन में पार्ट से, अ, पार्टिसिपेट नहीं करते हैं, उन, अ, लेयर ऑफ सेल्स को हम बुलाते थे जैकेट। और ये कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है ऑफ ब्रायोफाइट्स। तो इसका मतलब obviously their sex organs are jacketed, right? So इसका मतलब ये स्टेटमेंट भी हो गई correct. And then we have the fourth statement that says they show haplont, haplodiplontic life cycle. ये भी स्टेटमेंट परफेक्टली फाइन है बिकॉज आपने पढ़ा है जो, अ, लाइफ साइकिल होती है ब्रायोफाइट्स एंड टेरिडोफाइट्स की, they are haplodiplontic in nature. That means ये स्टेटमेंट भी हो गई करेक्ट। इसीलिए हमको आइडेंटिफाई करना है उस ऑप्शन को ए बी सी डी में से जो कि करेक्ट ऑप्शंस को डिनोट कर रहे हैं, करेक्ट स्टेटमेंट को डिनोट कर रहे हैं। तो हमारे पास करेक्ट स्टेटमेंट थी फर्स्ट, थर्ड एंड फोर्थ। तो जो ऑप्शन करेक्ट है that is going to be option C, that is representing first, third and fourth statement. Okay, तो चलिए बच्चों डिस्कस करते हैं अपनी प्रॉब्लम नंबर 14 को, जिसमें हमसे बोल रहे हैं gamma cups are seen in. तो गैमा कप्स हमें कहाँ देखने को मिलते हैं? सो, अगर आपको याद हो तो गैमा कप्स जो हैं वो स्ट्रक्चर्स होते थे जिनके अंदर गैमे नाम के एसेक्सुअल बड्स देखने को मिलते थे, और ये स्ट्रक्चर्स हमको देखने को मिलते थे इन केस ऑफ ब्रायोफाइट्स। और ब्रायोफाइट्स में भी कहाँ? In case of liverworts, right? So हम जल्दी से अपने ऑप्शंस को कंसिडर कर लेते हैं। Option A is Laminaria, option B is Selaginella, option C Marchantia या ऑप्शन डी लाइकोपोडियम। तो देखिए आप एलिमिनेशन मेथड से भी आंसर्स को आइडेंटिफाई कर लेंगे। देखिए कैसे, option A is Laminaria which is an algae, right, brown algae, इसीलिए हम ऑप्शन को यहीं पर एलिमिनेट कर देंगे because this is not a bryophyte, isn't it. Then we have option B Selaginella which is again a pteridophyte, और ये जो है ब्रायोफाइट तो नहीं है, इसीलिए इसको भी कर दीजिए एलिमिनेट। एंड ऑप्शन डी में आप देख रहे हो Lycopodium which is also a pteridophyte, इसका मतलब ये भी ऑप्शन करेक्ट नहीं होगा, इजंट इट, क्योंकि ये भी टेरिडोफाइट है।
So the one which is bryophyte is Marchantia, right? और मार्केंशिया जो है वो लिवरवर्ट है जिसमें कि आपको ये गेमा कप्स देखने को मिलते हैं। ओके, तो the correct option is option C Marchantia. तो बच्चों now let's see our problem number 15 that says which among the following statement is incorrect, यानी कि दी हुई इन चार स्टेटमेंट में से आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट को आइडेंटिफाई करना है। सो, हमारा पहला statement is sphagnum, a species of moss has a capability to hold water. याद है ना स्फैग्नम के बारे में, इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस जब मैं आपको ब्रायोफाइट्स की पढ़ा रहा था तो मैंने आपको बताया था स्फैग्नम जिसको हम बॉग मॉस या पीट मॉस भी कहते हैं, उसके अंदर वाटर होल्डिंग कैपेसिटी होने की वजह से उसको पैकेजिंग मटेरियल की तरह यूज करते थे in the transshipment of living matter, right. So इसका मतलब स्फैग्नम के बारे में जो स्टेटमेंट यहाँ दे रखी है that is perfectly correct, right. तो हमें तो फाइंड करना है लेकिन इनकरेक्ट स्टेटमेंट को, तो इसीलिए हम इस ऑप्शन को कर देंगे यहीं पर एलिमिनेट, ठीक है। Then we have option B that says sporophytes of mosses is well differentiated into foot, seta and capsule. Yes, perfectly fine. Mosses के केस में आप देखते हैं जो उनका स्पोरोफाइट है, है ना, वो फुट, सीटा और कैप्सूल में डिफरेंशिएटेड होता है, very well differentiated. That means ये स्टेटमेंट करेक्ट होने की वजह से कर दिया जाएगा एलिमिनेट, ठीक है। Then we have option C, the adult stage of the mosses is represented by protonema. क्या प्रोटोनीमा मॉसेस की अडल्ट स्टेज को, uh, you know represent करता है? नो, ये स्टेटमेंट है इनकरेक्ट। और क्यों भाई ऐसा क्यों है? क्योंकि because protonema जो है वो मॉसेस की लाइफ साइकिल में जुवेनाइल स्टेज को रिप्रेजेंट करता है, not the adult stage, right. So ये जो अडल्ट स्टेज का यहाँ पर रेफरेंस है that is wrong, ठीक है। तो ये जुवेनाइल स्टेज को रिप्रेजेंट करता है और अडल्ट स्टेज को कौन सा, अ, स्ट्रक्चर शो करता था? The leafy gametophyte, right. So इसका मतलब ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट होने की वजह से this will be our correct option, यानी कि final option which is correct is going to be option C. जल्दी से हम ऑप्शन डी को भी यहाँ कंसीडर कर लेते हैं, that says gemmae, the asexual buds that develop in receptacles called gemma cup are present in liverworts. That's perfectly fine. So gemmae जो एसेक्सुअल बड्स हैं जो रिसेप्टिकल में पाई जाती हैं which are called gemma cups, वो लिवरवर्ट्स में देखने को मिलती हैं। तो ये स्टेटमेंट करेक्ट थी ना, इसीलिए इसको भी कर देते हैं हम eliminate. Okay, so the correct option is going to be option C. तो चलिए बच्चों डिस्कस करते हैं अपनी प्रॉब्लम नंबर 16 को, जहां पर हमसे बोला जा रहा है to match the contents of column 1 with column second and choose the correct option. तो आपको यहाँ पर कॉलम 1 और कॉलम 2 में ऑब्वियसली यहाँ पर कुछ, अ, आइटम्स दे रखे हैं जिनको आपको मैच करके करेक्ट ऑप्शन को करना है आइडेंटिफाई, इजंट इट? सो हमारे पास पहला आइटम जो कॉलम 1 में दे रखा है that are called air bladders. तो याद कीजिए एयर ब्लैडर्स को मैंने कहाँ पढ़ाया था आपको? एयर ब्लैडर्स को हमने कंसिडर किया था जब मैं आपको ब्राउन एल्गी के फॉर्म्स पढ़ा रहा था, तब मैंने आपको बताया था एक स्ट्रक्चर ड्रॉ, अ, मतलब वहाँ पर डायग्राम्स बने हुए थे कुछ, अ, you know forms of brown algae के, जिसमें कि फ्यूकस नाम का एक, अ, यू नो ब्राउन एल्गी था जिसकी स्ट्रक्चर, अ, ऊपर बॉडी पर आपको कुछ एयर ब्लैडर्स देखने को मिलते थे, इजंट it? और वो एयर ब्लैडर्स उसको बोएंसी प्रोवाइड करते थे। So air bladders were seen in case of Fucus, right? So first option is going to match with D. तो हम जल्दी से अपने ऑप्शंस में देख लेते हैं कि फर्स्ट ऑप्शन डी से कहाँ मैच कर रहा है in case of option A and B. So इसका मतलब सी और डी हो गए eliminate, right? Okay, then we have laminarin. So laminarin is basically the reserve food material of brown algae, isn't it? So इसको हमको मैच करना है किसी ब्राउन एल्गी से, तो वॉल्वॉक्स भी ब्राउन एल्गी नहीं है, Gracilaria is a red algae, इसका मतलब laminarin is going to match with option C. तो यहाँ पर देखिए second is going to match with C, यानी कि ये वाला option, that means option A is going to be correct while option B is going to be eliminated as well. और देख लेते हैं बाकी के ऑप्शंस को भी, like colonial form of alga, obviously Volvox है, तो आपको अगर ये आता तो आप यहाँ से भी मैच कर सकते थे। And R phycoerythrin which is the pigment present in red algae, इसीलिए इसको हम मैच करेंगे विद ग्रासिलेरिया, because Gracilaria क्या होता था, एक red algae. So the correct option is option A. तो चलिए बच्चों डिस्कस करते हैं Problem नंबर 17 को। Which among the following organisms possess pyriform gametes? तो यहाँ पर दिए हुए कुछ ऑर्गेनिजम्स हैं जिनमें आपको आइडेंटिफाई करना है कि किन किन के पास प्रेजेंट है पायरिफॉर्म गैमीट्स। पायरिफॉर्म गैमीट्स का मतलब, पायरिफॉर्म का, अ, वर्ड का मीनिंग होता था pear shaped, right? I hope आपको ये सब याद है। सो पायरिफॉर्म गैमीट्स आपको देखने को मिलते थे in case of the members of Phaeophyceae, right? They were seen in brown algae. So अगर आप इन दिए है, दिए गए ऑप्शंस में सिर्फ ब्राउन एल्गी वाले जो मेंबर्स हैं उनको आइडेंटिफाई कर लेते हैं, that means आप अपने आंसर के बहुत क्लोज पहुंच जाएंगे, राइट? सो आप देखिए पहले ऑप्शन में आपको बोला जा रहा है Fucus, which is a brown algae, good. Then we have Gracilaria. Gracilaria is a red algae, right? याद है ना ग्रासिलेरिया जेलिडियम जिनसे हमको मिलता था अगार, है ना, तो वो तो रेड एल्गी से मिलता था। That means ये ऑप्शन यही एलिमिनेट हो जाएगा, ओके, because ये तीनों ऑप्शन में आपको, अ, ब्राउन एल्गी नहीं देखने को मिल रहा है। Then we have option B that says Ectocarpus, which is a brown algae, perfect. Then we have Fucus, again a brown algae. Then we have Laminaria, again a brown algae. यानी कि ये वो ऑप्शन है जो कि करेक्ट होगा जिसमें तीनों के तीनों ब्राउन एल्गी हैं और तीनों के तीनों हम मान सकते हैं दे प्रोड्यूस पेयर शेप्ड या pyriform gametes. Then we have option C जिसमें आपको लैमिनेरिया है, Dictyota, both are going to be the brown algae, but इसी यूलोथ्रिक्स आ गया। Ulothrix is a chlorophycean member, यानी कि ग्रीन एल्गी है, ओके, तो इसकी वजह से ये ऑप्शन हो जाता है यहीं पर एलिमिनेट। एंड अगर ऑप्शन डी को हम लेते हैं तो ऑब्वियसली यहाँ पर भी आपको देखो पहला ही option Spirogyra which is a green algae यहाँ दे दिया है, तो इसका मतलब आपको यहाँ पर भी इसको करना होता है eliminate. So entire option are going to eliminate क्योंकि एक ही मेंबर जो है वो डिफर कर जा रहे हैं then brown algae. That means final answer which is going to be correct is going to be option B, Ectocarpus, Fucus and Laminaria. Okay, तो चलिए बच्चों डिस्कस करते हैं अपनी Problem नंबर 18 को, जिसमें हमसे बोला जा रहा है organisms participating as pioneers in the process of ecological succession belong to. तो यानी कि इकोलॉजिकल सक्सेशन की प्रोसेस में जो ऑर्गेनिजम्स, यू नो, पायनियर यानी कि पहले ऑर्गेनिज्म बनते हैं टू यू नो कॉलोनाइज या फिर establish themselves on those barren rocks या सरफेस, मतलब ऐसे एरिया जो कि बंजर थे या फिर जो न्यूली फॉर्म्ड रॉक है उस पर पहले ऑर्गेनिज्म जो कि एस्टैब्लिश करते हैं वो बेसिकली किन ग्रुप्स को बिलोंग करते हैं, ये हमसे पूछा जा रहा है। सो, हमारे पास ऑप्शन हैं option A liverworts, option B mosses, option C lichens या option D both B and C. So अगर आपको मेरा इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस वाला पोर्शन याद है रिगार्डिंग टू ब्रायोफाइट्स, तो आप इजीली रिलेट कर पाएंगे कि जो मॉसेज और लाइकन्स, खास करके lichens and mosses are the ones जो कि पायनियर की तरह बिहेव करते हैं, यानी कि ये पहली ऐसी कम्युनिटी होती है जो किसी भी बैरन एरिया पे पहले एस्टैब्लिश करती है और वहाँ पर स्टार्ट करती है सॉइल फॉर्मेशन, ताकि वो रिप्लेस हो सके by the upcoming new plant communities, right. तो इसका मतलब ऑप्शन डी जिसमें कि बोथ बी एंड सी यानी कि मॉसेज एंड लाइकन को कंसिडर किया जा रहा है, that is going to be correct. So final answer is going to be option D, both B and C. तो चलिए बच्चों डिस्कस करते हैं अपनी Problem नंबर 19 को, जिसमें हमसे बोल रहे हैं the leafy stage in the life cycle of bryophytes, यानी कि आपको कुछ यहाँ पर स्टेटमेंट दे रखी है regarding the leafy stage of the bryophytes जो कि होती है देयर अडल्ट स्टेज, राइट। आपको पता है ना ब्रायोफाइट्स में जो मॉसेज होती हैं उनकी लाइफ साइकिल के दो फेजेस होते हैं, एक को हम कहते हैं जुवेनाइल फेज जिसको हम प्रोटोनीमा से रिप्रेजेंट करते थे, एंड जो अडल्ट स्टेज होती थी उसे हम लीफी स्टेज कहते हैं, राइट। सो उनसे रिलेटेड यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट्स हैं और हमें करेक्ट आइडेंटिफाई करनी है। सो हमारे पास ऑप्शन ए देखिए जिसमें बोला जा रहा है it arises from the secondary protonema. क्या ये स्टेटमेंट करेक्ट है? यस, इट्स परफेक्टली फाइन ना, क्योंकि आपको याद होगा कि सबसे पहले जो, अ, जुवेनाइल फेज आती थी दैट वाज प्राइमरी प्रोटोनीमा, जो कि स्पोर के जर्मिनेशन से आती थी, है ना। तो जो स्पोर जर्मिनेट करता था तो बनाता था प्राइमरी प्रोटोनीमा, फिर वो प्राइमरी प्रोटोनीमा में होता था फ्रैगमेंटेशन, यानी कि वो पीसेस में ब्रेक कर जाता था, एंड देन डेवलप होते थे उन पीसेस से क्या, द सेकेंडरी प्रोटोनीमा। और सेकेंडरी प्रोटोनीमा में बड फॉर्मेशन होने के बाद लीफी स्टेज यानी कि the adult stage use to develop. तो इसका मतलब जो लीफी स्टेज है वो कहाँ से आई, फ्रॉम द सेकेंडरी प्रोटोनीमा। इसका मतलब ये स्टेटमेंट तो है करेक्ट। सो और भी ऑप्शन हम देख लेते हैं क्योंकि हमारे पास ऑल ऑफ द अबव का ऑप्शन भी दिया है डी ऑप्शन में, राइट। तो हम ऑप्शन बी को देखते हैं, that says comprises of an upright slender axis bearing alternately arranged leaves. So basically यहाँ पर आपको बोला जा रहा है कि इनका जो लीफी स्टेज है वो अपराइट है, दैट्स परफेक्टली फाइन, है ना, वो सीधा इरेक्ट होता है ना। Then it has a slender axis, तो उसके पास एक, अ, you know stem like structure है जो कि स्लेंडर है, मतलब पतला सा है और सीधा खड़ा हुआ है। And it bears alternately arranged leaves. ये alternately arranged leaves is incorrect. The reason is यहाँ पर प्रेजेंट होती हैं spirally arranged leaves, right. So ये वाला, अ, जो स्टेटमेंट है दिस इज इनकरेक्ट, और एक भी स्टेटमेंट अगर इनकरेक्ट हो जाता है तो ऑल ऑफ द अबव वाला ऑप्शन भी इनकरेक्ट हो जाता है, ठीक है ना। सो देखते हैं ऑप्शन सी को, that says attaches itself to the soil through unicellular and branched rhizoids. तो वो बोल रहा है जो लीफी स्टेज होती है ब्रायोफाइट्स की वो अपने आप को यू नो सॉइल में अटैच करती है with the help of unicellular branched rhizoids. No no no, यहाँ पर जो यूनिसेल्यूलर वर्ड है दैट इज इनकरेक्ट। यहाँ पर जो राइजॉइड्स प्रेजेंट होते हैं they are Multi cellular, right? तो मल्टी सेल्यूलर राइजॉइड जो कि ब्रांच्ड होते हैं उनके, अ, अटैचमेंट से ये अपने आप को एस्टैब्लिश कर लेते हैं इन द सॉइल। तो इसका मतलब ये स्टेटमेंट भी हो गई इनकरेक्ट। तो the correct statement is option A and the final answer is going to be option A itself. तो चलिए बच्चों डिस्कस करते हैं प्रॉब्लम नंबर 20 को, जिसमें हमसे बोला जा रहा है the terrestrial plants that possess vascular tissues but do not form seeds are. तो ऐसे लैंड प्लांट्स जिनमें आपको वैस्कुलर टिश्यूज तो देखने को मिलेंगे but they do not form seeds. तो ऑब्वियसली ये वो प्लांट्स हैं जिनमें सीड्स नहीं बनता है, यानी कि they are non spermatophytes, right. तो अगर आपको स्पर्मेटोफाइट्स के एग्जाम्पल ही याद हैं तो आप ऑब्वियसली ऑप्शन को कर देंगे यहीं पर एलिमिनेट। बट फटाफट से ऑप्शन को देख लेते हैं पहले। Option A is bryophytes, B pteridophytes, C gymnosperms या डी एंजियोस्पर्म्स। तो बेसिकली आप जानते हैं सीड्स आपको कहाँ देखने को मिलते हैं? We can see seeds formation in gymnosperms and angiosperms, right. आपको पता है ना जिम्नोस्पर्म्स में नेकेड सीड्स होते थे, एंजियोस्पर्म्स में भी सीड्स होते थे, बट वो फ्रूट के अंदर इंक्लोज होते थे। बट हमको बोला जा रहा है they do not form seeds. तो जहाँ सीड्स नहीं बनते हैं तो इसका मतलब ये दोनों ऑप्शन तो यहीं पर एलिमिनेट कर सकते हैं ना, क्योंकि इन दोनों में ही सीड्स बनते हैं। Okay okay, then we are left with option A and B जिसमें ब्रायोफाइट्स एंड टेरिडोफाइट्स हैं। तो उन्होंने बोला कि इनके पास होगा वैस्कुलर टिश्यू। तो अगर आपको बेसिक क्लासिफिकेशन याद है प्लांट्स का तो आप जानते हैं ब्रायोफाइट्स के केस में they were, they do not have a specialised vascular tissue, यानी कि इनके पास स्पेशलाइज्ड टिश्यूज नहीं है जो कि conduction of water, mineral and food में हेल्प करें। तो इसका मतलब ब्रायोफाइट्स के पास टिश्यू नहीं है वैस्कुलर टिश्यू। इसका मतलब ये ऑप्शन हो गया यहीं पर eliminate and the correct option is going to be option B, that is pteridophytes. तो चलिए बच्चों डिस्कस करते हैं अपनी प्रॉब्लम नंबर 21 को, जिसमें हमसे बोला जा रहा है the prothallus of pteridophytes is. जो प्रोथैलस डेवलप होता है ना, प्रोथैलस क्या होता था? The gametophytic phase of the life cycle of pteridophytes, right. So वो इनमें से क्या शो करता है? ओके, सो इनके कुछ कैरेक्टरिस्टिक हैं जिनमें से हमें बेसिकली करेक्ट कैरेक्टरिस्टिक को पहचानना है। सो हमारे पास पहला कैरेक्टरिस्टिक है that is they are small and inconspicuous, that's perfectly fine. मैंने आपको प्रोथैलस के कैरेक्टरिस्टिक बताए भी हैं कि वो स्मॉल होता है, इनकॉन्स्पिकुअस होता है, ये करेक्ट है। Then it is multi cellular, याद है वो स्ट्रक्चर जो हार्ट शेप स्ट्रक्चर था जिसमें कि आप देख रहे थे multi cellular condition, that means ये कंडीशन भी ट्रू है। अगर दो ऑप्शंस करेक्ट हैं इसका मतलब ऑल ऑफ द अबव वाला ऑप्शन जो है वो पिक्चर में आ जाता है ना, it can be considered, right. So अगर हम देखें सी ऑप्शन को भी तो they are photosynthetic and independent, definitely ये अपना फोटोसिंथेसिस खुद कर सकते हैं and that is why they are not dependent on the sporophyte. इसका मतलब ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है। So final option which is correct is going to be option D, all of the above. तो चलिए बच्चों डिस्कस करते हैं अपनी प्रॉब्लम नंबर 22 that says strobili in pteridophytes are found in. So strobili याद है वो cone like structure, compact structure, okay, जो कि जो कि बनता था बाय दी Arrangement of many sporophylls, right? So strobili जो हैं या कोन्स हैं वो हमको देखने को मिलते हैं in case of pteridophytes and gymnosperms, right? But यहाँ पर हम एक्सक्लूसिवली बात करने वाले हैं अबाउट द टेरिडोफाइट्स। सो हमसे पूछा जा रहा है टेरिडोफाइट्स के केस में आपको ये स्ट्रक्चर्स कहाँ बनते दिखेंगे। सो और option are option A Selaginella and Salvinia, option B Equisetum and Selaginella, option C Equisetum and Salvinia या option D Selaginella and Lycopodium. तो अगर आपको मेरा कॉन्सेप्ट एड ऑन वाला वीडियो याद है तो मैंने वहां पर आपको एक ट्रिक बताई थी जो कि तीन वर्ड से ही आपको याद करा देगी कि आपके स्ट्रोबिलाई फॉर्मिंग टेरिडोफाइट्स कौन-कौन से हैं। सो, वो ट्रिक थी इक्वल स्ट्रॉ से, इजंट इट? तो मैंने इक्वल वर्ड का मतलब आप यहाँ पर रिलेट कर सकते हैं विद इक्विसीटम। स्ट्रॉ सिर्फ आपको ये डिनोट कर रहा है कि that we are talking about the strobili, and finally से से मतलब है we are talking about Selaginella. So the correct option is going to be option B, Equisetum and Selaginella, because यहाँ पर इक्वी से आपको याद रिलेट कर सकते हैं इक्विसीटम को और से से सेलाजिनेला, राइट? तो बच्चों our problem number 23 says which among the following pteridophytes are heterosporous. तो दिए हुए कुछ एग्जाम्पल्स हैं आपके सामने जो टेरिडोफाइट्स हैं और हमें फाइंड करना है हेटेरोस्पोरस स्पीशीज को। तो हेटेरोस्पोरस टेरिडोफाइट्स मतलब वो टेरिडोफाइट्स जो कि प्रोड्यूस करते हैं दो different types of spores, right, जिनको हम माइक्रोस्पोर और मेगास्पोर कहते थे, इजंट it? सो यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन है option A Pteris, option B Salvinia, option C Lycopodium या ऑप्शन डी एरियांटम। सो मैंने आपको इसको याद करने के लिए भी एक ट्रिक बताई थी। मैंने आपको सिंपल कहा था कि आपको हेटेरोस्पोरस स्पीशीज अगर याद करनी है टेरिडोफाइट्स की तो आप सिंपली दो वर्ड्स लर्न कर लीजिए, दैट इज सेल साल, है ना। तो आप याद कर सकते हैं इस तरीके से that sel is for Selaginella and sal is for Salvinia, और हमारा जो करेक्ट ऑप्शन है इस केस में is going to be option B Salvinia. Okay, तो चलिए बच्चों डिस्कस करते हैं problem number 24 that says identify which among the following statements regarding pteridophytes is या आर करेक्ट। तो यानी कि टेरिडोफाइट्स से रिलेटेड हमारे सामने जो कुछ इन्फॉर्मेशन या स्टेटमेंट्स यहाँ दे रखी हैं, हमें उनमें से करेक्ट स्टेटमेंट्स को करना है आइडेंटिफाई, जिसके बेस पे हम अपने चार ऑप्शन ए बी सी डी में से फाइंड करेंगे हमारा कौन सा ऑप्शन है करेक्ट। ओके, तो हमारी पहली स्टेटमेंट है they are the first terrestrial plants to form seeds. तो क्या ये ऐसे पहले लैंड प्लांट्स हैं जहां पर सीड्स फॉर्मेशन होता है? नो, इजंट इट, क्योंकि आपको पता है दे आर नॉन स्पर्मेटोफाइट्स, यानी कि इनमें सीड्स नहीं बनते। स्पर्मेटोफाइट्स यानी कि सीड फॉर्मिंग प्लांट्स होते थे जिम्नोस्पर्म्स एंड एंजियोस्पर्म्स, टेरिडोफाइट्स तो नहीं होते थे। इसका मतलब ये स्टेटमेंट हो गया incorrect, right. Then we have, uh, statement second that says they are frequently grown as ornamental plants. That's perfectly fine, right? क्योंकि आपने देखा है टेरिडोफाइट्स में खासकर कि फर्न्स ग्रो किए जाते हैं for its you know ornamental beauty in the gardens, right? So इसीलिए this is going to be a correct statement. Then we have the third statement that says the main plant body is a sporophyte which bears sporangia formed on the sporophylls. ये भी स्टेटमेंट करेक्ट है। आपको पता है ना टेरिडोफाइट्स के केस में जो मेन प्लांट बॉडी है वो डिप्लॉइड है, that means that is a sporophyte, और उस पर प्रेजेंट होते हैं यस, द स्पोरेंजिया, यानी कि स्पोर प्रोड्यूसिंग बैग्स, जो कि कहाँ प्रेजेंट होते थे? On the fertile leaves called sporophylls, यानी कि पूरी स्टेटमेंट जो है वो परफेक्टली फाइन है। दैट मीन्स ये स्टेटमेंट भी हो गई correct. Then we have statement number 4 that says vascular tissues are absent. No no no, ये स्टेटमेंट है इनकरेक्ट, बिकॉज वी नो जो टेरिडोफाइट्स हैं उनके अंदर specialised vascular tissues xylem and phloem are present. That means ये स्टेटमेंट हो गई incorrect. Lastly we have the fifth statement that says sporophyte is differentiated into true, uh, roots, stems and leaves. ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है ना। टेरिडोफाइट्स के केस में आप देखते हैं कि इनकी जो बॉडी है वो ट्रू रूट, स्टेम्स और लीव्स में डिफरेंशिएटेड होती है, तो इसका मतलब ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है। सो, हमारे पास कौन-कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? Uh, second, third and fifth statement. तो अब हम ऑप्शन देखेंगे जिसमें कि हमें second, third and fifth statement correct है, दैट इज ऑप्शन सी, यानी कि the final answer is going to be option C. तो चलिए बच्चों डिस्कस करते हैं Problem number 25 that says in which among the following plants ovules are not enclosed within the ovary wall. So ऐसे कौन से प्लांट्स हैं इनमें से जिनके अंदर ओव्यूल्स किसी ओवरी वॉल से कवर्ड नहीं होते हैं? सो, आपको पता है ऐसे ओव्यूल जो किसी ओवरी वॉल से कवर्ड नहीं है उन ओव्यूल्स को हम क्या बुलाएँगे? नेकेड ओव्यूल्स, राइट? और ऐसे नेकेड ओव्यूल्स जब मैच्योर करेंगे तो वो क्या फॉर्म करेंगे? Naked seeds. और नेकेड सीड्स किन प्लांट ग्रुप्स का कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता था? Yes, you are right, that is gymnosperms. So हमें बेसिकली इन चार ऑप्शन में से अपने जिम्नोस्पर्मिक ट्री को करना है आइडेंटिफाई। सो हमारे पास ऑप्शन हैं option A Cedrus, option B Eucalyptus, option C Wolffia या option D all of the above. और आप वेरी वेल जानते हैं कि Eucalyptus and Wolffia are angiosperms, they are not gymnosperms. इसका मतलब ये दोनों ऑप्शन यहीं पर कर दीजिए एलिमिनेट, और साथ ही साथ एलिमिनेट हो जाएगा option D, that is all of the above, and we are left with option A, that is Cedrus. Cedrus deodara, जो कि होते हैं देवदार के पेड़, okay, and they are gymnosperms, right. तो चलिए बच्चों देखते हैं अपनी Problem number 26 को, that says which among the following statements regarding gymnosperms is incorrect. यानी कि जिम्नोस्पर्म से रिलेटेड ये जो चार स्टेटमेंट्स आपको दे रखी हैं उनमें से आपको आइडेंटिफाई करनी है रॉन्ग स्टेटमेंट को, राइट। सो एक एक करके सारी स्टेटमेंट्स पढ़ते हैं और फाइंड आउट करते हैं कौन सी स्टेटमेंट है इनकरेक्ट, राइट। सो हमारे पास पहली स्टेटमेंट है they have naked seeds. So ये स्टेटमेंट परफेक्टली फाइन है क्योंकि आप सभी जानते हैं जिम्नोस्पर्म्स को हम बुलाते थे नेकेड सीड प्लांट्स, यानी कि इनके पास होते थे नेकेड सीड्स जो कि क्या होते थे, किसी फ्रूट की वॉल के अंदर एनक्लोज्ड नहीं होते थे, राइट। इसीलिए इनको हम नेकेड सीड प्लांट्स बुलाते थे। दैट मींस ये स्टेटमेंट करेक्ट होने की वजह से कर दी जाएगी eliminate. Okay, okay, we have B option that says they are heterosporous. ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है क्योंकि आपको पता है ना जिम्नोस्पर्म्स हेटेरोस्पोरस है, यानी कि they produce two types of spores. याद है वो कौन-कौन से स्पोर्स थे? द मेल माइक्रोस्पोर जो कि स्मॉलर इन साइज होते थे एंड द फीमेल मेगास्पोर जो कि बिगर इन साइज होते थे, राइट। सो ऑब्वियसली स्टेटमेंट करेक्ट है, दैट मींस ये ऑप्शन भी हो गया eliminate. Okay, then we have option C that says they are the first First vascular terrestrial plants. क्या ये स्टेटमेंट करेक्ट है? No, this is incorrect. The reason is ये भले ही टेरेस्ट्रियल प्लांट्स है, लैंड प्लांट्स होते हैं जिम्नोस्पर्म्स, इनके पास वैस्कुलर टिश्यूज भी प्रेजेंट है, बट द प्रॉब्लम इज ये पहले वैस्कुलर टेरेस्ट्रियल प्लांट्स नहीं हैं। इनसे पहले भी कोई प्लांट्स एवोल्यूशनरी हिस्ट्री में देखे गए हैं जो वैस्कुलर टिश्यू पोजेस करते थे and they were the terrestrial plants also. कौन से थे वो plants? They were called pteridophytes, right? So pteridophytes were the first vascular terrestrial plants. Okay, तो ये स्टेटमेंट हो गई जिम्नोस्पर्म से रिलेटेड इनकरेक्ट, और यही तो हमको फाइंड करना था। That means हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन सी। ओके, जल्दी से डी ऑप्शन को भी यहीं कंसिडर कर लेते हैं, that they lack xylem vessels, that is perfectly fine regarding gymnosperms, because आपको मैंने बताया था जिम्नोस्पर्म्स के पास वैस्कुलर टिश्यूज प्रेजेंट हैं, बट उनके वैस्कुलर टिश्यूज में एक एक कंपोनेंट एब्सेंट है। फॉर एग्जाम्पल जाइलम के केस में वेसल्स एब्सेंट होती थी और फ्लोएम के केस में कंपेनियन सेल्स एब्सेंट होते थे। ओके, that means ये statement regarding gymnosperm is also correct, इसीलिए इसको भी कर देते हैं हम एलिमिनेट। तो हमारा फाइनल आंसर होगा ऑप्शन सी। ओके, तो चलिए बच्चों देखते हैं अपनी problem number 27 that says coralloid roots containing nitrogen fixing cyanobacteria are present in, यानी कि कोरोलॉइड रूट्स जिनके अंदर प्रेजेंट होते हैं nitrogen fixing blue green algae या साइनोबैक्टीरिया, वो हमें इन दिए हुए प्लांट्स में से किन प्लांट्स में देखने को मिलते हैं, राइट? सो फटाफट से अपने सारे ऑप्शन देख लेते हैं। हमारा पहला option is Selaginella, option B is Cycas, option C is Pinus and option D is Ginkgo. So अगर आप रिकॉल कर पा रहे हैं कि आपने कोरोलॉइड रूट्स को कहाँ पढ़ा था, तो आप बहुत क्लोज है अपने आंसर के, राइट? सो हमने कहाँ पढ़ा था कोरोलॉइड रूट्स को? Yes, in case of gymnosperms, right? So gymnosperms में हमको देखने को मिलते थे कोरोलॉइड रूट्स। तो ऑब्वियसली हमारा जो पहला ऑप्शन सिलाजिनेला है, जिसको कि आप सभी जानते हैं ये एक टेरिडोफाइट है, तो ये ऑप्शन तो यहीं पर एलिमिनेट हो जाएगा, राइट? बाकी के बचे साइकस, पाइनस एंड गिंको, ये तीन हैं जिम्नोस्पर्म्स। सो अगर आप कोरोलॉइड रूट्स के बारे में उनकी कैरेक्टरिस्टिक फीचर को याद कर पाते हैं तो अगेन आपके लिए काम आसान हो जाएगा। कोरोलॉइड रूट्स की क्या खासियत होती थी? They were negatively geotropic, right? यानी कि ये against the gravitational force grow करते हैं। ग्रेविटी एक्ट करती थी डाउनवर्ड और ये ग्रो करते थे अपवर्ड, राइट? सो मान लीजिए अगर ये सॉइल सरफेस है तो इनके, आ, ये सपोज आपका प्राइमरी टैप रूट है एंड सपोज ये इसकी ब्रांचेस हैं। सो ये टैप रूट के, टैप रूट जो होता था वो पॉजिटिवली जियोट्रॉपिक होता था, वो ग्रो करता था डाउनवर्ड्स, बट जो कोरोलॉइड रूट्स हैं they use to grow on the surface, right, of the soil. ये हैं कोरोलॉइड रूट्स।
और ये हमें कहाँ देखने को मिलते थे? So for your easy remembrance you can relate with the first letter C for coralloid and C for Cycas, यानी कि the correct option is going to be option B, right? तो चलिए बच्चों, now we have in front of us our problem number 28 that says identify the correct sequence, यानी कि हमको दी हुए इन चार ऑप्शंस में कुछ स्ट्रक्चर्स के अरेंजमेंट दे रखे हैं जिनको कि हमें करेक्ट सीक्वेंस वाले ऑप्शन को करना है आइडेंटिफाई, राइट? सो हमारे पास option A is spore, sporangia, strobili and cone. Basically अगर आप जनरली इस पूरे स्ट्रक्चर को देखें या क्वेश्चन को देखें तो आपको दिख रहे हैं कुछ words like spore, sporangia, sporophylls, strobili and cone, यानी कि यही स्ट्रक्चर्स आपको देखने को मिल रहे हैं ना। सो, अगर हम बात करें स्पोर्स एंड स्पोरेंजिया की तो आपको बहुत सारी plant kingdom की ग्रुप्स में आपको ये देखने को मिले, बट अगर हम बात करें स्पोरोफिल्स एंड स्ट्रोबिलाई या कोन की तो ये आपको देखने को मिले थे स्पेसिफिकली दो ग्रुप्स में जिनका नाम था pteridophytes and gymnosperms. Is that okay? Yes, okay. So ये स्ट्रक्चर्स कैसे प्रेजेंट होते थे इन केस ऑफ जिम्नोस्पर्म या टेरिडोफाइट्स? अगर हम उनको रिकॉल कर लेते हैं तो हमें अपना आंसर ढूँढने में होगी बहुत आसानी, राइट? तो जल्दी से रिकॉल करते हैं। सो, मैंने आपको बताया था स्पोर्स जो होते हैं they are formed inside the bag like structures जिनको हम क्या बुलाते थे? स्पोरेंजिया, इजंट it? तो spores are formed inside the sporangia, जिसका कि सिंगुलर वर्ड होता है स्पोरेंजियम। ओके, नाउ अगर हम बात करें इन स्पोरेंजिया की, जो कि स्पेसिफिकली हम बात कर रहे हैं in terms of pteridophytes and gymnosperms. So pteridophytes and gymnosperm के केस में स्पोरेंजिया प्रेजेंट होते थे ऑन the fertile leaves, जिनको हम क्या कहते थे? Sporophylls. Is that okay? So sporophylls, I hope आपको याद आ रहा है ये सब। So sporophylls were those fertile leaves जिनके ऊपर स्पोरेंजिया प्रेजेंट होते थे। याद है आपको मेरा कॉन्सेप्ट एड ऑन वाला वो वीडियो जिसमें कि मैंने आपको बोला था, मैंने आपको वो फिगर दिखाया था, स्ट्रक्चर दिखाया था कैसे लीफ के अंडर वाले सरफेस पे यानी कि बिलो वाले सरफेस पे आपको देखने को मिल रहे थे वो छोटे छोटे टाइनी डॉट्स। वो क्या थे? The spore bags, जिनको हम स्पोरेंजिया कहते थे, और उनके अंदर बनते थे the spores, right? So sporophylls are the ones जिनके अंदर प्रेजेंट होते हैं स्पोरेंजिया। परफेक्ट। नाउ ये जो स्पोरोफिल्स हैं यानी कि ये जो फर्टाइल लीव्स हैं ये कॉम्पैक्टली अरेंज करके बना देती हैं कोन जैसा स्ट्रक्चर जिसे हम क्या बुलाते थे? Strobili, right? So sporophylls used to compactly arrange themselves into strobili, जिनको कि हम कोन्स भी कहते हैं। सो, ये दोनों स्ट्रक्चर्स जो हैं या दोनों नेम्स जो हैं दे आर इक्विवेलेंट. ओके, तो ये है वो प्रॉपर अरेंजमेंट जिनमें कि आपको फाइंड करना है आपका ऑप्शन। सो, फटाफट से देख लेते हैं, लाइक वी हैव स्पोर्स, तो स्पोर के बाद स्पोर प्रोड्यूस होने चाहिए थे inside the sporangia, is it?
Okay, okay, so sporangia should be present on the sporophyll, but यहाँ डायरेक्टली लिखा हुआ है स्ट्रोबिलाई और स्ट्रोबिलाई साथ में आगे लिखा हुआ है कोन। तो भाई ये दोनों स्ट्रक्चर तो आपस में क्या है, इक्विवेलेंट है ना, तो इसीलिए ये वाला जो अरेंजमेंट है दैट इज इनकरेक्ट। सो इसको हम कर देंगे यही eliminate. Then we have option B that says spores जो कि प्रेजेंट है on the sporophylls. No no no, spores बनते थे इनसाइड द स्पोरेंजिया जो कि इन टर्न प्रेजेंट होती थी on the sporophyll. That means ये ऑप्शन भी हो गया incorrect, right? Now we have option C that says spores present on sporangia, ठीक है, स्पोरेंजिया जो है वो कहाँ प्रेजेंट है in turn, on the sporophyll, ये भी परफेक्टली फाइन है। And sporophylls are compactly arranged themselves into strobili, तो ये स्टेटमेंट भी हो गई करेक्ट, यानी कि ये वो अरेंजमेंट है जो कि करेक्ट सीक्वेंस में प्रेजेंट है। So our final answer is going to be option C. Now we have, जल्दी से डी वाले को भी देख लेते हैं, लाइक यहाँ पर स्ट्रोबिलाई से स्टार्ट किया है, दैट मीन्स हम नीचे से ऊपर की तरफ बढ़ते हैं। तो स्ट्रोबिलाई किससे मिलके बना होना चाहिए था, विद द स्पोरोफिल्स, बट ये तो यहाँ एंड में प्रेजेंट है। स्ट्रोबिलाई के बाद इन्होंने सीधे स्पोर्स डाल दिया, that means this sequence is also incorrect. तो हमारा final answer is going to be option C. तो चलिए बच्चों डिस्कस करते हैं अपनी प्रॉब्लम नंबर 29 को, जिसमें हमसे बोल रहे हैं which of the following belongs to the class Sphenopsida. तो स्फिनोप्सिडा क्लास हमने किन प्लांट ग्रुप में देखी थी, आपको याद आ रहा है? यस, हमने इसको पढ़ा था in the plant group called pteridophytes, right? Perfect. अगर जिस जिसको ये आंसर आ गया है that means you all deserve a thumbs up. Okay, so pteridophytes को बिलोंग करती है क्लास स्फिनोप्सिडा, और टेरिडोफाइट्स को बेसिकली हमने कितनी क्लासेस में डिवाइड किया था, याद है सबको? पहली थी Psilopsida, then Lycopsida, then Sphenopsida and finally we had Pteropsida. ये सारी क्लासेस आपको याद होनी चाहिए, ओके, विद एग्जाम्पल्स, तभी तो आप ये आंसर सॉल्व कर पाएंगे, राइट? सो देखते हैं फटाफट से हमारा ऑप्शन ए क्या है। Option A is Pteris, option B Equisetum, option C Lycopodium या ऑप्शन डी सिलाजिनेला। सो मैंने आपको एक खास बात बताई थी रिगार्डिंग द स्फिनोप्सिडा क्लास। मैंने कहा इसके जो मेंबर्स होते हैं उनको हम बुलाते थे हॉर्स टेल्स, याद है सबको? अगर याद है तो very good. So horse tails were its members, और इनमें से कौन सा ऐसा प्लांट है जिसको हम हॉर्स टेल बुलाते हैं? Yes, the answer is going to be option B, Equisetum. Perfect. So अभी हम जल्दी से सारे ऑप्शंस को भी देख लेते हैं। लाइक टेरिस जो है it used to belong to the class called Pteropsida, जिसमें आते थे सारे ferns, right? And then we had Lycopodium जो कि बिलोंग करता था to the class Lycopsida, and also Selaginella भी मेंबर होता था of the class Lycopsida. So the correct option is going to be option B, Equisetum. Okay, तो चलिए बच्चों देखते हैं अपनी प्रॉब्लम नंबर 30 को, जिसमें हमसे बोल रहे हैं to match the columns and choose the correct option. Okay, so यहाँ पर आपको दो कॉलम्स में कुछ आइटम्स दे रखे हैं जिनको कि करेक्टली मैच करके आपको फाइंड करना है द करेक्ट ऑप्शन। ओके, सो, अगर आप ध्यान से देखें कॉलम 1 में तो आपको दे रखे हैं सारे एग्जाम्पल्स ऑफ टेरिडोफाइट्स और कॉलम 2 में दे रखी हैं सारी क्लासेस ऑफ टेरिडोफाइट्स। तो अभी हमने पिछले ही क्वेश्चन में टेरिडोफाइट्स के क्लासेस और उनके एग्जाम्पल्स के बारे में बात की थी और लीजिए आपके सामने हाजिर है क्वेश्चन। सो, जल्दी से मैच करते हैं हम हर एक एग्जाम्पल को विद इट्स क्लास और फाइंड आउट करते हैं हमारा correct option. Okay, so we have Dryopteris. So Dryopteris, अगर आप यहाँ टेरिस वर्ड से भी डिनोट कर पाएँ, ऑब्वियसली आप रिलेट कर पा रहे होंगे ये फर्न की कैटेगरी में होता है, है ना। तो Dryopteris belongs to the class called Pteropsida, है ना। तो टेरिस के टेरोप्स वर्ड से आप डायरेक्टली इसको कर सकते हैं relate. Okay, then we have Equisetum. अभी पिछले ही क्वेश्चन में मैंने आपको डिस्कस करवाया था कैसे इक्विसीटम को हम कहते थे हॉर्स टेल्स और वो बिलोंग करता था to the class called Sphenopsida, right. So first is matching with C and second with A. तो देखते हैं फर्स्ट सी से कहाँ मैच कर रहा है in case of option A and option D, right. So first C से यहाँ मैच कर रहा है, यानी कि इसका मतलब option B and C can be eliminated. Is that okay? ठीक है, perfect. Then we have option second जो कि मैच कर रहा है विद ए। तो यहाँ पर second is matching with D and second is matching with A over here. इसका मतलब ये है वो करेक्ट ऑप्शन जिसको कि हमें फाइंड करना था और ये वाला ऑप्शन हो गया यहीं पर एलिमिनेट, राइट। अब देखते हैं फटाफट से रिमेनिंग क्लासेस और उनके एग्जाम्पल्स को भी मैच कर लेते हैं। लाइक सेलाजिनेला आपको याद है, it used to belong to the class called Lycopsida, and Psilotum आप साइलो वर्ड से याद कर सकते हो, it used to belong to the class called Psilopsida. तो यानी कि third is matching with D जैसे कि आपको देखने को मिल रहा है इस ऑप्शन में ही, एंड फोर्थ विद बी जो कि आपको यहाँ देखने को मिल गया। That means हमारा final answer is going to be option D. Okay, तो चलिए बच्चों डिस्कस करते हैं अपनी problem number 31 that says which among the following statements regarding conifers is correct. यानी कि कोनिफर से रिलेटेड कौन सी ऐसी स्टेटमेंट है जो कि है करेक्ट, वो करनी है हमें identify, right. So I hope आपको कॉनिफर्स याद होंगे, हमने कहाँ पढ़े थे, किस प्लांट ग्रुप में पढ़े थे हमने कॉनिफर्स को। Yes, conifers belong to gymnosperms, right. याद है आपको पाइनस का example? Yes, it was a conifer. So gymnosperms के केस में या जो कॉनिफर्स होते हैं, मैंने आपको उसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन वहां भी कन्वे करी थी that conifers are well adapted to xerophytic conditions, यानी कि ऐसी कंडीशन जहां पे ड्राइनेस प्रिवेल करती है वहां पर ये फ्लरिश करते हैं। तो अगर ये ऐसी कंडीशंस में सर्वाइव कर सकते हैं that means उनके पास कुछ स्पेशल अडेप्टेशन होंगी, राइट। तो जल्दी से पहले हम सारे ऑप्शन देख लेते हैं। पहला ऑप्शन है हमारा they possess needle like leaves to reduce the surface area. क्या ये स्टेटमेंट करेक्ट है? यस, ये स्टेटमेंट परफेक्टली करेक्ट है। The reason is कि देखिए, अगर किसी प्लांट को किसी ड्राई कंडीशन यानी कि ड्राई सॉइल वाली कंडीशन में ग्रो करना है तो ऑब्वियसली उसको अपने वाटर के जो लॉस है उसको करना होगा मिनिमाइज, यानी कि बहुत मतलब कम करने की कोशिश करनी होगी। सो, ऐसे केस में अगर प्लांट को अपना वाटर लूज नहीं करना है तो उसको अपना एक्सपोज्ड लीफ सरफेस जो है वो कम करना पड़ेगा। तो इसीलिए जो लीव्स होती है ना वो ब्रॉड ना होके रिड्यूस हो जाती हैं सरफेस एरिया में and they turn into tiny needle like structures. तो वो नीडल लाइक लीव्स में कन्वर्ट हो जाती हैं और ये बेसिकली इसलिए है just to avoid the water loss by the transpirational process. तो ट्रांसपिरेशनल प्रोसेस से वाटर लॉस को रोकने के लिए बेसिकली ये अडेप्टेशन, अ, जिम्नोस्पर्म्स के जो कॉनिफर्स होते हैं वो कर लेते हैं, राइट। अब हम बात करते हैं ऑप्शन बी की। That means ये वाला स्टेटमेंट परफेक्टली करेक्ट है ना, तो हमारा करेक्ट ऑप्शन जो होगा वो ऑप्शन ए ही है, राइट। बट हम सारे ऑप्शंस को भी यहाँ पर एक एक करके कंसिडर करते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास ऑप्शन बी में बोला है they have a very thin layer of cuticle. ये जो थिन वर्ड आ गया ना, that makes the statement incorrect, क्योंकि भाई थिन नहीं होगा ना ऑब्वियसली, ये जीरोफिटिक कंडीशन में है, वाटर लॉस को प्रिवेंट करना है, तो जो क्यूटिकल की वैक्सी लेयर होती है वो थिक होती है ताकि मिनिमम से मिनिमम वाटर जो है वो इवेपोरेट हो पाए। Okay, then they have superficial stomata, ये स्टेटमेंट भी इनकरेक्ट है। इनके स्टोमेटा सरफेस पे एक्सपोज नहीं होते हैं बल्कि डीपली सीटेड होते हैं, और ऐसे स्टोमेटा को हम बुलाते थे संकन स्टोमेटा, राइट। तो ये स्टेटमेंट भी हो गई इनकरेक्ट। सो ऐसी जो इनकरेक्ट स्टेटमेंट्स हैं उनको हम इजीली कर सकते थे eliminate, right. Then we have option D, their main plant body is a gametophyte. इनकी मेन प्लांट बॉडी गैमेटोफाइट होती है। मैंने बोला कॉनिफर्स जिम्नोस्पर्म्स हैं, और जिम्नोस्पर्म्स की मेन प्लांट बॉडी क्या होती थी? स्पोरोफाइट ना। इसका मतलब ये स्टेटमेंट भी हो गई incorrect because of this word. Okay, so हमारा फाइनल आंसर है option A, they possess needle like leaves to reduce the surface area. Okay, so बच्चों now we have a super easy question which is problem number 32 that says the tallest gymnosperm is. तो हमने यहाँ पर जिम्नोस्पर्म की टॉलेस्ट स्पीशीज को करना है आइडेंटिफाई। ओके, एंड मुझे पता है आप सभी को आंसर आता है, तो जल्दी से अपने आंसर को कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए जब तक कि मैं इन सारे ऑप्शंस को कर लेता हूँ रीड। सो हमारे पास पहला ऑप्शन है cycas, option B is Sequoia, option C is Pinus या option D is ginkgo. So जल्दी से बताइए आपका आंसर क्या होगा। The correct option is going to be option B Sequoia, right. जिन जिन के आंसर सेकोवा आया है that means a big thumbs up to all of you, perfect. So Sequoia को हम क्या बुलाते थे, याद है आप सबको? इसका कॉमन नेम था द जाइंट रेडवुड ट्री, याद है ना? So giant redwood tree was its common name. और सेकोवा बनती है one of the tallest you know species of gymnosperms. तो चलिए बच्चों अपनी डिस्कस कर लेते हैं Problem नंबर 33 को, जिसमें हमसे बोल रहे हैं to identify the incorrect statement related to angiosperms. तो एंजियोस्पर्म से रिलेटेड हमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट को करना है यहाँ पर आइडेंटिफाई। सो एंजियोस्पर्म तो आप सभी जानते हैं ना, the flowering plants. Okay, so हमारे पास स्टेटमेंट ए लिखी हुई है, they bear flowers and fruits. Obviously angiosperms को हम बुलाते हैं फ्लावरिंग प्लांट्स, तो फ्लावरिंग प्लांट्स में ऑब्वियसली क्या होंगे, फ्लावर्स तो होंगे ही होंगे, और साथ ही साथ फ्रूट्स भी होते हैं। किन हायर प्लांट्स में फ्रूट्स नहीं बनते थे, याद करिए, दे वर जिम्नोस्पर्म्स, राइट। सो यहाँ लेकिन एंजियोस्पर्म की बात हो रही है ना, तो एंजियोस्पर्म में फ्लावर्स एंड फ्रूट्स दोनों ही प्रेजेंट होते हैं। सो ये स्टेटमेंट करेक्ट होने की वजह से हो गई eliminate, right. Then we have option B that says they exhibit double fertilization. So double fertilization का इवेंट कैरेक्टरिस्टिक किसका होता था?
एंजियोस्पर्म्स का, राइट। ये इनका एक चीफ कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है, इसीलिए इस फीचर को हमको इग्नोर कभी नहीं करना है। दैट मीन्स ये स्टेटमेंट परफेक्टली फाइन है, इसका मतलब ये भी कर लीजिए eliminate. Now we have the C option that says they are divided into two classes, ये भी परफेक्टली फाइन है बिकॉज एंजियोस्पर्म्स को हम उनके number of cotyledons as the main basic criteria, right, कि बेस पे हम डिवाइड कर देते हैं into two classes called Monocotyledonae and Dicotyledonae, right. So यानी कि ये स्टेटमेंट भी है परफेक्टली फाइन, इसीलिए हम इसको भी कर देंगे eliminate. And lastly we are left with the D option that says monocot leaves show reticulate venation. क्या ये स्टेटमेंट करेक्ट है? नो, यही वो स्टेटमेंट है जो कि है इनकरेक्ट, बिकॉज आपको पता है मोनोकॉट लीव्स में रेटिकुलेट वेनेशन नहीं होता है। कौन सा वेनेशन देखने को मिलेगा? Parallel venation, right. सो इनकी लीव्स में मिलता है हमको देखने को पैरेलल वेनेशन। सो अगर मैं आपको रिकॉल करवाऊं तो मोनोकॉट्स की जो लीव्स होती थी वो कुछ एलोंगेटेड होती थी एंड उनमें आपको कुछ ऐसी वेन्स देखने को मिलती थी, राइट, जो कि ऐसे पैरेलली अरेंज्ड होती हैं। सो, ये जो वेनेशन का अरेंजमेंट है या वेन का अरेंजमेंट है ये देखने को मिलता था in case of monocots. While अगर हम बात करें डायकॉट्स की, तो डायकॉट्स की जो लीव्स होती थी वो ऐसी ब्रॉड होती थी, है ना, और उनमें आपको एक सेंट्रल मिड वेन जाती हुई दिखती थी जो कि ब्रांच करती है इनटू सेवरल वेन्स, राइट, इस तरीके से। और ये जो वेन्स हैं ये फर्दर ऐसे ब्रांच करती हैं टू फॉर्म सेवरल वेनलेट्स। और इस तरीके से आप देखेंगे कि पूरे लीफ लैमिना में ना ऐसे वेन्स का एक नेटवर्क सा फैल जाता है। सो, इस नेटवर्क वर्ड से ही आप रिलेट कर सकते हो विद द वर्ड रेटिकुलम, क्योंकि रेटिकुलम वर्ड का मतलब ही होता है अ नेटवर्क, राइट, और इसी वर्ड से आता है द वर्ड रेटिकुलेट वेनेशन। तो जो वेन्स हैं वो एक रेटिकुलेट वेनेशन मतलब होता है रेटिकुलम यानी कि नेटवर्क बना रही है ऑन द लीफ लैमिना, इसीलिए डायकॉट्स जो है वो शो करते हैं रेटिकुलेट वेनेशन। ओके, सो ये वाला जो स्टेटमेंट है, the last statement is incorrect और इसीलिए ये होगा हमारा correct option, right. So our final answer is going to be option D. So चलिए बच्चों डिस्कस कर लेते हैं अपनी प्रॉब्लम नंबर 34 that says endosperm in an angiosperm is generally. So angiosperms के केस में जो एंडोस्पर्म बनता है उसकी बेसिकली आपको यहाँ प्लॉइडी बतानी है। ओके, सो आप प्लॉइडी के बारे में भी जानते होंगे, राइट, कि कितने सेट ऑफ क्रोमोसोम्स उसके पास प्रेजेंट है। सो एंडोस्पर्म के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन रिकॉल करिए। तो मैंने आपको बोला था एंडोस्पर्म जो होता है वो बेसिकली क्या है, एक न्यूट्रिटिव टिश्यू है, isn't it. So endosperm is a nutritive tissue जो कि क्या करता था, जो कि ग्रोइंग एम्ब्रियो को क्या प्रोवाइड करता था? नरिशमेंट, राइट। सो ये कैसे बनता है, एंडोस्पर्म का फॉर्मेशन कहाँ से होता है, उसके लिए आपको थोड़ा सा रिकॉल करने की कोशिश करनी होगी डबल फर्टिलाइजेशन को। तो याद है डबल फर्टिलाइजेशन में दो फ्यूजन इवेंट्स होते थे। पहला होता था सिनगैमी, जिसमें कि male and female gamete fuse करके बनाते थे अ डिप्लॉइड जाइगोट, जो कि फर्दर ग्रो करके बनाता है एम्ब्रायो। सो ये तो हो गया, अ, पहली इवेंट के बारे में। Now we have the second event, जिसको हम कहते थे ट्रिपल फ्यूजन। ट्रिपल फ्यूजन में आपको याद होगा जो सेकंड मेल गैमीट था वो फ्यूज करता था दो हेप्लॉइड पोलर न्यूक्लियाई से, या कभी-कभी मैंने आपको बताया था जो पोलर न्यूक्लियाई हैं वो आपस में फ्यूज करके एक सिंगल डिप्लॉइड सेकेंडरी न्यूक्लियस भी बना लेते हैं। सो आइदर वे आप याद कर लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट आपको बेसिकली उस इवेंट को रिकॉल करना है, यानी कि सेकेंड इवेंट को, that was the triple fusion. तो उसमें अगर आप रिकॉल कर सकते हैं एज सेकेंडरी न्यूक्लियस, राइट, तो सेकेंडरी न्यूक्लियस जो कि दो पोलर न्यूक्लियाई के फ्यूजन से हो, अ, मिलके बना हुआ है, तो उसकी प्लॉइडी क्या होगी भाई? ऑब्वियसली डिप्लॉइड, क्योंकि दो हेप्लॉइड पोलर न्यूक्लियाई आपस में फ्यूज किए हैं ना to form this secondary nucleus. Perfect, okay. और ये जो सेकेंडरी न्यूक्लियस है ये फ्यूज कर जाता था with one male gamete. So अगर ये एक मेल गैमीट से फ्यूज करेगा जिसकी प्लॉइडी क्या होती है, हेप्लॉइड, तो ये बनाएगा कैसा स्ट्रक्चर? सो, ये बनाता है जो स्ट्रक्चर, उसकी प्लॉइडी होती है ट्रिप्लॉइड, और इस स्ट्रक्चर को हम कहते थे the primary endosperm nucleus, right, जिसको कि हम शॉर्टली, अ, शॉर्ट फॉर्म में ऐसे पीईएन लिख सकते हैं, ओके। और ये primary endosperm nucleus further develop होता था इनटू एंडोस्पर्म। सो एंडोस्पर्म अगर प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस से डिराइव हुआ है, दैट मींस इसकी प्लॉइडी भी क्या होगी, ट्रिप्लॉइड इन नेचर, याद है ना। सो इसका मतलब हमारा जो एंडोस्पर्म है एंजियोस्पर्म का, वो होगा triploid in nature. That means our correct option is going to be option C. तो चलिए बच्चों डिस्कस करते हैं अपनी प्रॉब्लम नंबर 35 को। Which among the following is correct regarding the megaspore mother cell? तो मेगास्पोर मदर सेल से रिलेटेड इन चार स्टेटमेंट में से कौन सी स्टेटमेंट है करेक्ट, उसको करेंगे हम आइडेंटिफाई, राइट। सो हमारे पास पहली स्टेटमेंट है develops from one of the nucellar cells. तो जो मेगास्पोर मदर सेल है वो यू नो बहुत सारे जो न्यूसेलर सेल्स प्रेजेंट होते थे इनसाइड द ओव्यूल, उनमें से डेवलप करता है। तो ये स्टेटमेंट है करेक्ट, राइट। सो देखिए, आपको अगर मैं एक यंग ओव्यूल का स्ट्रक्चर ड्रॉ करके बताऊं, सो कुछ ऐसा होगा ना। ये एक एंजियोस्पर्मिक ओव्यूल है जो कि कहलाता है anatropous ovule, right. So suppose ये वो स्ट्रक्चर है, ओके। सो आप बेसिक इन्फॉर्मेशन तो आप जानते ही हैं, like this was the funicle, ये चलाजल एंड है और ये माइक्रोपाइल है, ओके। सो मैंने आपको बोला था यहाँ सेंटर में एक मास ऑफ अनडिफरेंशिएटेड सेल होता है जिसको हम बुलाते थे न्यूसेलस, राइट। सो मैं इसको ऐसे यहाँ पर रफली ड्रॉ कर देता हूँ।
Okay, तो ये जो मास ऑफ अनडिफरेंशिएटेड सेल यानी कि वो सेल जिनका कोई स्पेशलाइज्ड फंक्शन नहीं है, जो कि कंटिन्यूअसली कर रहे हैं डिवाइड, ये रिप्रेजेंट करते हैं द न्यूसेलस। ओके, और न्यूसेलस में से कोई एक सेल डिफरेंशिएट कर जाता था इनटू मेगास्पोर मदर सेल्स। तो लेट्स सपोज ये वो सेल है जो कि डिफरेंशिएट कर गया as the megaspore mother cell. तो ये जो मेगास्पोर मदर सेल है वो कहाँ से डिराइव हुआ है? From one of the nucellar cells, right? तो इसका मतलब पहली स्टेटमेंट जो है वो परफेक्टली करेक्ट है। ओके, सो ये स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है। Then we see statement number B that says produces 4 haploid megaspores after meiosis. Yes, ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है। आपको याद है ना, मेगास्पोर मदर सेल अंडरगो करता था मियोसिस, और मियोसिस करने के बाद ये बनाता था 4 हेप्लॉइड मेगास्पोर्स को, याद है ना? तो ये 4 हेप्लॉइड मेगास्पोर्स में से 3 जो थे वो हो जाते थे यस डीजेनरेट, और केवल एक रह जाता था द फंक्शनल मेगास्पोर, जिससे क्या डेवलप होता था? दी फीमेल गैमेटोफाइट, जिसको हम एम्ब्रायोसैक भी कहते हैं, राइट ना? तो इसका मतलब ये वाला स्टेटमेंट भी हो गया करेक्ट। तो जब दो स्टेटमेंट करेक्ट हो जाती हैं तो ऑब्वियसली पिक्चर, अ, में आ जाता है आपका ऑल ऑफ द अबव वाला ऑप्शन, है ना? ऑल ऑफ दीज ऑप्शन यहाँ पर हम कंसिडर कर सकते हैं, है ना? सो हम जल्दी से सी वाला ऑप्शन भी देख लेते हैं। It is formed inside the megasporangium. तो मेगास्पोर मदर सेल मेगास्पोरेंजियम के अंदर डेवलप हो रहा है ना? यस, क्योंकि आपको पता है जिस स्ट्रक्चर के अंदर बन रहा है ये है एक ओव्यूल, और ओव्यूल को ही तो हम बुलाते थे द मेगास्पोरेंजियम। इसका मतलब ये स्टेटमेंट भी है परफेक्टली करेक्ट। तो इसका मतलब our correct option is going to be option D, all of the above. तो चलिए बच्चों डिस्कस कर लेते हैं अपनी प्रॉब्लम नंबर 36 को। That says after fertilization in angiosperms the ovary develops into. तो एंजियोस्पर्म्स यानी कि फ्लावरिंग प्लांट्स के केस में जब फर्टिलाइजेशन हो जाती है तो ओवरी किस स्ट्रक्चर में कन्वर्ट होती है, that is what we have to find. So हमारे पास ऑप्शन है option A fruit, option B seeds, option C endosperm या option D endocarp. So I know आप सभी को आंसर आता है। Yes, the correct option is going to be option A fruit, right? तो ओवरी जो है वो कन्वर्ट हो जाती है इनटू फ्रूट। Very good. अगर हम बात करें सीड की तो सीड किससे डेवलप होता था? From the ovule, right? And endosperm की बात करें तो it used to come from the primary endosperm nucleus. And lastly we have endocarp. तो एंडोकार्प बेसिकली फ्रूट की जो वॉल होती है ना उसकी इनर मोस्ट लेयर है। तो ऑब्वियसली अगर फ्रूट डेवलप होता है ओवरी से, तो ऑब्वियसली जो फ्रूट की वॉल होगी वो भी ओवरी की वॉल से डेवलप होगी, राइट। तो उसकी तीनों लेयर्स, चाहे एक्सोकार्प हो जो आउटर मोस्ट लेयर होती है, या बीच वाली मीजोकार्प या अंदर वाली एंडोकार्प, तीनों के तीनों ओवरी की वॉल से डेवलप होती हैं। बट हमको यहाँ स्पेसिफाई नहीं किया गया था कि वो ओवरी की वॉल से डेवलप होने वाला स्ट्रक्चर आइडेंटिफाई करना है, राइट। तो हमको सिर्फ ओवरी बोला है, तो ओवरी मैच्योर होगी एंटायर फ्रूट में, ओके। और अगर यहाँ पर ओवरी वॉल होता तो हम फ्रूट की वॉल्स को या उनकी लेयर्स को कंसिडर कर सकते थे, राइट। तो ये ऑप्शन यहाँ एलिमिनेट हो सकता है, right. The correct option is going to be option A, fruit. तो चलिए बच्चों डिस्कस करते हैं अपनी प्रॉब्लम नंबर 37 को, that says haplontic life cycle is characterised by. तो जो हेप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल होती थी वो उसका क्या कैरेक्टरिस्टिक फीचर है वो हमें आइडेंटिफाई करना है इन दिए हुए चार ऑप्शंस में, राइट। तो चलिए एक एक करके सारे ऑप्शंस को करते हैं discuss. First option is sporic meiosis, then हमें ऑप्शन बी में बोला जा रहा है zygotic mitosis, option C is sporic mitosis या ऑप्शन डी जाइगोटिक मियोसिस। तो अगर आपको याद है हेप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल जिसमें कि द हेप्लॉइड गैमेटोफिटिक जनरेशन जो थी वो डोमिनेंट फेज को रिप्रेजेंट करती थी और जो स्पोरोफिटिक फेज थी वो थी बहुत ही शॉर्ट लिव्ड, राइट। और वो कौन रिप्रेजेंट करता था? जस्ट वन सेल जाइगोट, याद है ना आप सबको? तो जो डिप्लॉइड जाइगोट था वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक शो करता था, दैट वाज मियोसिस, राइट। उनमें जो जाइगोट बनता था वो बनते ही डिवाइड करता था बाय मियोसिस। तो हेप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल का जो कैरेक्टरिस्टिक फीचर है that is zygotic meiosis. Is that okay to all of you? Yes. और हेप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल कौन शो करता था? ज्यादातर algae, with few exceptions, but most of the algae shows haplontic life cycle. So don't get confused. आपको यहाँ पर जाइगोटिक माइटोसिस भी दे रखा है तो इससे आपको कंफ्यूज नहीं होना है। You have to be very precise कि haplontic life cycle zygotic meiosis show करते हैं, ओके। तो चलिए बच्चों डिस्कस करते हैं अपनी प्रॉब्लम नंबर 38 that says an alga that shows diplontic life cycle. तो देखिए हमने पिछले ही क्वेश्चन में डिस्कस किया कि मोस्ट ऑफ द एल्गी जो है वो शो करते हैं haplontic life cycle with few exceptions, और देखिए एक्सेप्शन से रिलेटेड ही क्वेश्चन आ गया। तो हमें फाइंड करना है उस एल्गा को जो शो करता है डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल। सो हमारे पास ऑप्शन है option A spirogyra, option B fucus, option C ectocarpus या option D polysiphonia. The correct option is going to be option B fucus, right? Yes. तो फ्यूकस एक ऐसा ब्राउन एल्गी है जो कि डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल शो करता है। ओके, अगर हम बात करें स्पाइरोगायरा की, तो स्पाइरोगायरा जो है वो एक ग्रीन एल्गी है जो कि normal haplontic life cycle show करता है, जो कि कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है of most green algae, right. अब हम बात करें एक्टोकार्पस और पॉलीसाइफोनियम की, तो ये दोनों जो केसेस हैं ये भी एक्सेप्शनल केसेस हैं जो कि हेप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल शो नहीं करते, बल्कि they show haplodiplontic life cycle. याद है आप सभी को?
सो Ectocarpus और पॉलीसाइफोनियम अलॉन्ग विथ केल्प्स शो करते थे हेप्लोडिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल। और आपको अगर मैं रिमाइंड करा दूं तो एक्टोकार्पस क्या है, एक ब्राउन एल्गी है, और Polysiphonia is a red algae, right. So आपको इस तरीके से ना रिलेट करना सीखना है और जितने एक्सेप्शनल केसेस हैं वो आपको आपके फिंगर टिप्स पे होने चाहिए, तभी आप क्वेश्चंस के आंसर्स को फाइंड आउट कर पाएंगे। So the correct option is going to be option B over here. तो चलिए बच्चों डिस्कस करते हैं अपनी प्रॉब्लम नंबर 39 को। That says how many of the following organisms show haplodiplontic life cycle, यानी कि दिए हुए कुछ एग्जाम्पल्स में से आपको आइडेंटिफाई करना है ऐसे कितने ऑर्गेनिजम्स हैं जो कि हेप्लोडिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल को शो करते हैं। तो अगर आपको याद है हेप्लोडिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल के बारे में तो आपको ये इन्फॉर्मेशन भी कलेक्ट हो रही होगी कि haplodiplontic life cycle chiefly show करते थे ब्रायोफाइट्स एंड टेरिडोफाइट्स, राइट। और कुछ एल्गी के भी कुछ ऐसे एक्सेप्शनल केसेस थे जो कि शो करते थे इस टाइप की लाइफ साइकिल को, वो हम रिकॉल कर लेंगे जब हम अपने एग्जाम्पल्स को देखेंगे, राइट। तो हमारे पास ऑप्शन है स्फैग्नम। तो स्फैग्नम याद कीजिए पीट मॉस कहते थे ना इसको हम, ये एक मॉस है यानी कि ब्रायोफाइट होने की वजह से ऑब्वियसली ये, ये वाली लाइफ साइकिल शो करेगा। देन वी हैव एक्टोकार्पस, ये वो एक्सेप्शनल केस है एल्गी का जो कि एक ब्राउन एल्गी है और शो करता है हेप्लोडिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल को, दैट मीन्स ये भी करेक्ट है, okay. Then we have Ulothrix जो कि ग्रीन एल्गा है और ये कोई एक्सेप्शनल केस नहीं है, इसका मतलब ये शो करता है हेप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल को, इसका मतलब इसको करना पड़ेगा हमें यहीं पर eliminate, right. Then we have Selaginella, Selaginella is a pteridophyte, इसका मतलब ये भी शो करता होगा haplodiplontic life cycle. Then we have Cycas, Cycas was a gymnosperm और जिम्नोस्पर्म्स की कैरेक्टरिस्टिक फीचर क्या था कि वो शो करते हैं डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल, इसका मतलब ये ऑप्शन हो गया यहीं पर eliminate. Then we had Polysiphonia, तो पॉलीसाइफोनिया द रेड एल्गी, ये भी एक्सेप्शनल केस है जो शो करता है हेप्लोडिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल को, इसका मतलब ये भी करेक्ट है, okay. Then we have kelps, kelps ज्यादातर आपको ब्राउन एल्गी में याद है ना मैक्रोसिस्टिस के मेंबर्स, सो ये भी शो करते थे हेप्लोडिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल, ये भी एक्सेप्शनल केस है एल्गी का, इसका मतलब ये भी शो करेंगे, right. Then we have Marchantia which was a liverwort ना, ये भी शो करता है हेप्लोडिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल क्योंकि ये भी है ब्रायोफाइट। अब हम बात करते हैं फ्यूनेरिया की जो कि अगेन एक मॉस है, इसका मतलब ब्रायोफाइट होने की वजह से ये भी शो करेगा। Now we have Volvox a green algae, इसका मतलब ये नहीं शो करने वाला हेप्लोडिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल क्योंकि ये कोई एक्सेप्शनल केस नहीं है ना, It will show haplontic life cycle. इसका मतलब इसको भी कर दीजिए यहीं eliminate. Then we have Dryopteris. तो ड्रायोप्टेरिस क्या है? ऑब्वियसली एक फर्न है, इसका मतलब ये टेरिडोफाइट है और ये शो करेगा ये वाली लाइफ साइकिल को। And lastly we have Chlamydomonas. तो क्लेमाइडोमोनास ग्रीन एल्गी हैं जो कि एक्सेप्शनल केस नहीं है and they show haplontic life cycle. इसका मतलब ये भी ऑप्शन हो गया एलिमिनेट। तो अब हम फाइंड आउट करते हैं कितने ऐसे एग्जाम्पल थे जो कि शो करते थे हेप्लोडिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल को, जल्दी से काउंट कर लेते हैं। तो we had first, second, third, fourth, fifth, sixth, seven and eight, यानी कि देर आर टोटल 8 एग्जाम्पल्स जो कि शो करते हैं the haplodiplontic life cycle. So the correct option is going to be option B. तो चलिए बच्चों, अब हम पहुंच चुके हैं हमारी आज की वीडियो के लास्ट क्वेश्चन पर, that is problem number 40, that says which type of life cycle is shown by seed plants. So seed plants जिन्हें हम क्या बुलाते हैं, we used to call them spermatophytes, right? So spermatophytes कौन सी लाइफ साइकिल को शो करते हैं? सो, अगर आपको स्पर्मेटोफाइट्स के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन पता है तो आप अगेन रिलेट कर सकते हैं। Like spermatophyte seed producing plants हैं जिनको कि हम दो कैटेगरीज में डिवाइड करते थे ना, we used to divide them into two categories. पहली कैटेगरी थी जिम्नोस्पर्म्स, राइट? इनमें सीड्स प्रोड्यूस होते थे बट वो नेकेड सीड्स होते थे जो कि किसी फ्रूट वॉल से कवर्ड नहीं होते थे, राइट? एंड जो दूसरे प्लांट्स थे दे वर कॉल्ड एंजियोस्पर्म्स। सो एंजियोस्पर्म्स में भी सीड्स बनते हैं और वो फ्रूट की वॉल के अंदर होते हैं एनक्लोज्ड, राइट? तो अगर आपको पता है कि जिम्नोस्पर्म्स और एंजियोस्पर्म्स कौन सी लाइफ साइकिल शो करते हैं तो आप रिलेट कर सकते हैं और फाइंड आउट कर सकते हैं अपने आंसर को। सो, जल्दी से मैं ऑप्शन पढ़ देता हूं, तब तक कि आप गेस कीजिए क्या होगा करेक्ट आंसर। सो, हमारा पहला ऑप्शन है haplontic life cycle, B option is diplontic life cycle, C haplodiplontic life cycle या option D none of the above. तो आई होप अब तक आप सभी को अपना आंसर मिल चुका होगा। The correct answer is going to be option B, diplontic life cycle, right? आप सभी को याद है ना, डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल में जो डिप्लॉइड स्पोरोफिटिक फेज होती थी that used to be the dominant phase, okay? और जो गैमेटोफिटिक फेज होती थी वो बहुत शॉर्ट लिव्ड होती थी, है ना, इसीलिए। सो जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म आप जानते हैं इनकी मेन प्लांट बॉडी होती है एक sporophyte, and that is why they show the diplontic life cycle. So बच्चों, this was all from the chapter plant kingdom. मुझे पूरी उम्मीद है इस चैप्टर से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स और क्वेश्चंस आपको हुए होंगे एकदम क्रिस्टल क्लियर। ऐसे ही अपनी नीट की प्रिपरेशन को बूस्टअप रखने के लिए जुड़े रहिए LearnoHub के साथ। अब हम मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप रखिए अपना ध्यान, और आप सभी जानते हैं LearnoHub फ्री है पर बेस्ट है।